Hello friends, welcome to Hari technical. दोस्तों, कल का जो video दोस्त लोग देखे होंगे कि किस तरह से मैं circuit को बनाया था, अगर नहीं देखे हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा, जाके देख सकते हैं कि इस तरह का circuit कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर कल का video देखे हैं तो इसमें इस तरह का circuit अगर आप बनाए हैं तो इसमें दो सामान और मैं ऐड कर लिया हूँ। एक हो गया ये आपका ये फ्यूज रेजिस्टेंस यहाँ पर लगा लेना है, ये जो लेग बचा रहता है यहाँ पर आप फ्यूज रेजिस्टेंस लगाए जिससे ये circuit प्रोटेक्ट रहेगा, ठीक है। दूसरा दोस्तों, अगर आप इस तरह का circuit बनाते हैं तो क्या आप सिर्फ 9 वाट का ही circuit जला, mcpcb को जला सकते हैं? तो ये टेस्ट करूँगा, क्योंकि अगर आपके पास 18 वाट का mcpcb है तो कैसे जलाएं। तो दोस्तों, मैं 9 वाट का एक mcpcb और 9 वाट का एक mcpcb, यानी कि 9 9 18 mcpcb समझ के चलिए कि 18 वाट का, 18 वाट का mcpcb हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों इसको क्या करेंगे, इसको हम लोग टेस्ट करेंगे, इसका कनेक्शन कैसे होता है वो जान लीजिए। ये देखिए, ये प्लस है और इसका माइनस है, ठीक है। ये प्लस माइनस को आपस में जोड़ लेना है और ये जो इसका जो प्लस है वो जाएगा प्लस में और इसका जो माइनस है वो जाएगा इसमें माइनस में। इस तरह से करके आप और mcpcb इसमें ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया आपका दो mcpcb इसमें कनेक्ट कनेक्शन और इसमें एक फ्यूज रेजिस्टेंस जिसे ऐड किया हूँ। तो चलिए इसको आप टेस्ट करते हैं कि दो mcpcb इससे जलेगा कि नहीं, क्योंकि दोस्तों ये video बनाने का ये है कि अगर आपके पास 18 वाट का mcpcb है तो उसके लिए क्या अलग circuit थोड़ी बनाएंगे, इसी circuit से काम करेंगे। तो इसी जब एक circuit बनाए हैं तो 9 वाट और 18 वाट का दोनों का mcpcb का इस्तेमाल होना चाहिए। तो दोस्तों दो mcpcb का कनेक्शन कर दिया हूँ, चलिए इसको आप टेस्ट करके देखते हैं ये काम करता है या नहीं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये दो mcpcb ग्लो कर रहा है और पूरा रोशनी के साथ ग्लो कर रहा है, ये देखिए। तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों आप अगर 18 वाट का mcpcb है अगर आपके पास है तो आप ये circuit बनाइएगा तो इस्तेमाल कर सकते हैं 9 वाट और 18 वाट का mcpcb को जलाने में। तो दोस्तों ये video आप लोगों को कैसा लगा, video पसंद आए तो video को Like कीजिएगा, Channel को Subscribe कीजिएगा और दोस्तों bell icon को दबाना मत भूलिएगा। Thank you for watching Hari Technical.